जन्नायक जन्नता पार्टी की राजस्थान के सीकर में हो रही रैली जो है वो संपन हो चुकी है और अब इसका हम विशलेशन करेंगे बिल्कुल ग्राउड जीरो से इनलो की रैली कुछी पलो में और कथम होने वाड़ी है क्योंकि फारुक अब्दुल्ला जो है वो बोल रहे हैं आकलन मोटा मोटा सा सभी आ चुके हैं करीगरीनियों से कुल दिप्शोरान जी है सर किस तरह की से देखते हैं चीजें एक कैथल में रैली थी एक यहां राजस्थान में रैली थी अब तो क्योंकि कल हम बात कर रहे थे कि कौन ग्राउंड भर पाता है कौन इंडिया गठवंदन के नेताओं को जुटा पाता है बहुत सारी ऐसी चीजें थी जो की फीचर थ काई हुई थी और सारी कुछ यहां भर गई इसका अलबग तीन-चैराजार लोग और भी थे मोटा मोटा यहां पर 14-15 जार लोग यहां पर पहुंचे और जो है जो इसके हिसाब से और खास तो पर महिलाओं की सिंख्या भी आपने देख़ी लग चैराजार करीम महिला भी राज्यस्थान की रैली में महिलाओं का पूछना एक बड़ी बात है कि साथ सात्लबग 2400 मुषली महिलाओं भी थी मैंने 25 साल के करीर में पहली बार किसी में महिलाओं को मुषली महिला तो बड़ी सिंख्या में देखा है तो उसके हिसाब से जेज़पी अपना लक्षय हस यह उन्हें कहीं आज एक अच्छी परफ्रोमेश करने हां काम किया है जहांता कि इनलो की बात है इनलो की रैली उतनी सफल नहीं होई जितनी वह उमीद कर रहे थे तीन पंडाल लगाए गये थे उनमेंसे जो बीच का सेंटर का पंडाल था वह भी 900 फूट का था 900 फूट मे रही लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इनलो को जो बुष्टिंग की जूरू थी इनलो को जो कांगर्स की नेता के आने की उमीती वो पूरी नहीं होई इसके लागा ना नितिश कुमार आए ना वहां पतेश्वी यादवाए ना लालू पसाद यादवाए ना अखिलेस यादवाए ना ही चत्यपाल मलिक आए ना ही अनुमान बेनिवाल आए और ना ही जैन चोद्री आए यानि बड़े चेहरे जो आने जो रोनक होनी चाहिए थी वो रोनक नहीं बनी तो आज कम से कम जो है इनलो के आज सपने तोटे हैं और उनके लिए ना तो भीड़ का टार अमीद थी अब नहीं आये तो किस तरह से देखते हैं अनलडी को मतलब चलिए रैली में भीड़ का तो एक अनुमान हो सकता है थोड़ी कम ज्यादा है लेकिन इसका क्या फरक पड़े हैं अगर 2022 की हम उनकी 55 की रैली को देखें उसके मुकालमें 50% रिकवरी उने की है याप वापसी की तरफ इने लोग बढ़ी है और दुशन अब चोटला केने के निपरी पार्टी को परितन यात्रा के जरीए फड़ा बुष करने में सफल हुए हैं लेकिन इने लोग की पूरी पूरी उम्मेदे थी वो इंडिया मागठन नों टिक हुई थी और इसलिए पूर ज इने लोग को जटका जरूर लगा है और इमान सकते हैं अभी इने लोग कोशी जरूर करेगी क्योंकि द्रवाजया बंद नहीं हुए हैं और कंग्रस इकमा ने यह नहीं कहा है कि वो इंडिया मागठन ने लोग को शामिल नहीं करेगा यानि अब है चोटाला का इंतजार ल लेकिन इंडिया मागठन को लेकर उन्हें निराथ सयात लगी है लेकिन देखे जिस तरह से फारूक अब्दुल्ला पहुंचे हैं यह फिर यह कह सकते के पुराणे ओम प्रकास्टाला के मित्र हैं इसलिए वह वहां पे पहुंचे हैं वह सिंख्या भी तुनी लंबी सिंख इनका भाईचारा बादल परिवार का तो भाईचारा के नीच से पूचे हैं बिरंदर सिंख भी आये हैं वह अब इस इंग चोटाला उनके प्रोग्राम में कहते हैं वह अपस आये हैं तो उधारी उतार ने काम किया है लेकिन जो इन्हें लोग बूस्टिंग चाहिए थी बूस्टिंग नहीं मिली है बिरंदर सिंख इस तरह से बीजेपी में हैं लेकिन उसके बावजूद भी आएनलडी के करेकर में पहुंचे थे नाम बेशे की पारिवारिक दिया गया हो लेकिन ये आज की रैली तो जो इन थीन की काफी एक राजनेतिक हाइट से लेके आने देखे आज देविलाल जी का जनवी दिन था उस पर हम सियासी तोर पर ही लगा सकते कि आपके इन्हें लोग की आप बीजेपी कोई बात थे और पिछले प्रोग्राम में बिरंदर सिंग के अब चोटला में पहुंचे थे उचाना में तो कहीने कहीं बिरंदर सिंग ने कहा समर्थन की पॉल्टिक्स भी कर सकते हैं यानि जो मिठास की पॉल्टिक्स है जो रिष्टे हैं वो कहने कहीं आज स्टेज को पर नजर आये हैं अगर सीकर की रैली की बात करें तो क्या लगता है यहां पे किस तरह की कुछ गोशना है कि यहां से चुनाओ लड़ेंगे पॉजिशन में नहीं है तो इसमें के जो जो नारे की हैं उनकी में ज्यदा सत्ता की दावडार है फिर आपके नारों की आपके वायदों की जो हैं कि वैलू वजन होता है लेकिन इस रेयरी के जरीए चोटाला की जो बड़े-बड़े नारे थे वह दो हजार ठाइस और पै बीजेपी अगर जो पांसा सीटे ऐसी हैं जहां पर वो तीन चुनावशा जीत हासिल नहीं कर पाई है उन सीटों पर जीत हासिल करना चाहते है तो पर जेज़ेपी के से उसे गठनन करके उसमें ट्राइ मार सकती है उसमें दोनों ही पार्टी वह फाइदा है अगर एक लाइन में बात करें तो कैथल और सिकर क्या कंपरिजन है लास्ट कॉंक्लूड देखिए दुनों रैलियों में जेज़ेपी ने बाजी मारी है और इनलो पिछड़ी है और इनलो के लिए आज निरा साहत लगी है बहुत बड़ी बात है यह देखा आपने किस तरह से सिकर की रैली थी लाइन को सारा कर्यागरम आपने देखा कैथल का कर्यागरम देखा आप इस बारे में क्या सोचते हैं आप हमें कमेंट करके जरूर बता सकते हैं और जादा से जादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि जो विशलेशन है जो बात है मोके से ग्राउंड जीरो से वो आप सभी तक पहुंच सकें और आकलन लगा सकें कि प्रदेश की राजनिती चाहे वो हरियाना की है या फिर राजस्थान में गर्मा हट लाने की है वो किस तरह से काम कर रही है किस तरह से आगे की यह राजनिती जो वो चलेगी लगातार अपडेट्स के लिए देखते रहें नौस्कार